नमस्कार दोस्तों, Sarita ki Rasoi में आपका स्वागत है। तो देख सकते हैं आज हमने गेहूं के आटे और गुड़ से बहुत खस्ता और क्रंची biscuit बनाया है, जो कि स्वाद में बहुत टेस्टी है और ये घर की चीज़ों से बना है तो और अच्छा है और हेल्दी भी है। तो अगर घर की चीज़ों से आप अच्छी चीज़ें बना सकते हैं तो आपको बाज़ार से लाने की क्या ज़रूरत है। और एक तो ये गेहूं के आटे से बना है, सभी को फ़ायदा मतलब अच्छा रहेगा, नुकसान नहीं करेगा। तो ये वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बता दें, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को पूरा देखना ना भूलिएगा। तो चलिए इसको हम तोड़ के दिखाते हैं। देखिए कितना खस्ता और क्रंची biscuit है ये, और सिर्फ हमने गेहूं के आटे से बनाया है। तो एक बाउल में हमने एक कटोरी गेहूं का आटा ले लिया है, उसी में आधे से भी कम सूजी ले लिया है और जितना सूजी हमने लिया है उतना हमने नारियल का बुरादा ले लिया है, यानी नारियल का पिसा हुआ पाउडर। और इसमें दो चुटकी हम नमक डालेंगे और इसके बाद इसमें हम देसी घी डालेंगे दो चम्मच, दो से तीन चम्मच इसमें हम देसी घी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो घी को आप गरम करके भी डाल सकते हैं पिघला के, वैसे तो घी मेरा नरम ही था। बस इसमें इसको अच्छे से मल देंगे और इसके बाद हमने गुड़ लिया है, गुड़ को हमने फोड़ लिया है, थोड़ा सा चिपचिपा सा गुड़ हो रहा है तो इसको हमने अच्छे से फोड़ लिया है। और बस ये जो मिक्स करके आटे का पाउडर रखे हैं इसमें इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। गुड़ को पानी नहीं डालना है, पहले इसको हाथों से ही अच्छे से मसल के इसमें मिक्स कर लेना है। ज़रूरत के हिसाब से हम पानी डालेंगे। तो बस इसमें जैसे मैंने एक बार लिया ना, दूसरी बार भी पानी लगा था, बस इतने पानी में हमने इसको गूंद तैयार कर लिया था। तो बस इसको अच्छे से मसलते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी एक बार में मत डालिएगा, अगर ज़रूरत लगे तो दो से तीन बार पानी डाल सकते हैं, उससे ज़्यादा पानी लगेगा ही नहीं क्योंकि गुड़ पिघलता जाता है और आटा में अच्छे से कोट हो जाता है, तो पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती। हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको अच्छे से इकट्ठा कर लेंगे और इसको ऐसे मसलते हुए हम इसको सेप देंगे। तो चाहें तो आप किसी सांचे से भी बना सकते हैं और चाहे तो आप इसको इस तरह से बना सकते हैं। तो चलिए इसको हमने दो भाग में डिवाइड कर लिया है और इसके बाद हम इसका सेप देंगे। तो इसको हमने biscuit की तरह बनाना है चौकोर। तो आप लोग चाहें तो एक एक करके इसको बना सकते हैं, नहीं तो मेरी तरह ऐसे सेप दे दीजिएगा चौकोर सा, इस तरह से फ्लैट करते हुए, और इसको चाकू से इस तरह से कट कर सकते हैं। तो देखिए इसको ज़्यादा पतला नहीं रखना है और ना तो ज़्यादा मोटा रखना है, मीडियम साइज ही रखना है। तो इस तरह से आप चाकू से इसको कट करते जाइए और इसके बाद इसको एक एक करके आप सेप दीजिएगा। तो पहले तो हम इसको पहले कट कर लेंगे। तो इसकी साइज़ हमें बराबर ही रखनी है।
देखिए, हमने इतना सारा काट लिया और ये देखिए इस तरह से कटा हुआ है। तो बस इसको उंगलियों से थोड़ा सा आप सेप दीजिएगा और ये बन के तैयार हो जाएगा। तो इसमें हम थोड़ा सा और डिज़ाइन डालें, पहले इसको हम सेप, पूरा सेप कर देते हैं। तो दूसरी बार का जो हमने रखा है ना, उसको भी इसी तरह से बना लेंगे। तो चलिए इसी तरह से सारे बिस्कुट को हम कट करके और इसको सेप देते हैं। तो देखिए, चार को हमने कट करके इसको हमने ऐसे कर लिया था। एक हमने कांटे वाला चम्मच लिया है, बस इसको इस करते हुए किसी तरह से आप इसको डिज़ाइन बना दीजिएगा। तो देखिए, देखने में लग रहा है ना कितना बाजार जैसा biscuit. तो आप किसी भी तरह से इसको शेप दे सकते हैं, डिज़ाइन दे सकते हैं। और इस तरह से हमने इसको डिज़ाइन दिया तो देखने में एकदम बाजार जैसा लग रहा है। इसी तरह से हम सारे biscuit पे डिज़ाइन लग डाल दिए हैं। चलिए अब इसको हम फ्राई करेंगे। तो हमने एक कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल डाला है और ऑयल को ज़्यादा गर्म नहीं, मीडियम ही गर्म रखना है। ना तो ज़्यादा ठंडा रखना है, ना तो ज़्यादा गर्म रखना है। मीडियम तेल में इसको फ्राई कर लेना है। तो धीमी धीमी तेल गर्म होने के बाद गैस का फ्लेम थोड़ा कम कर दीजिएगा, क्योंकि ये धीमी धीमी आंच पे पकेगा तो अंदर तक पक जाएगा, खस्ता भी बनेगा। तो देखिए, एक तरफ पकने के बाद हम इसकी तरफ पलट देंगे। और देख रहे हैं गुड़ डालने की वजह से इसका कलर भी बहुत प्यारा आ रहा है। तो इसी तरह से हम इसको उलट पलट के सेकेंगे। हमने एक बैच का निकाल लिया है, ये दूसरी बैच का है। इस तरह से इसको चम्मच से, चाकू से या छोटे किसी बर्तन से इस तरह से को अच्छे से दोनों तरफ से सेक लेंगे। और कलर कितना प्यारा आया है। तो देखिए, हमने दूसरी बार का भी फ्राई कर लिया है और इसको हम निकालेंगे। देख पूरा कलर कितना प्यारा लग रहा है। तो चलिए एक एक करके हम इसको निकाल लेते हैं। तो लीजिए, इसी तरह से हम बचा हुआ सारा फ्राई कर लेंगे। देखिए, हमने सारे biscuit को फ्राई कर लिया है और बहुत क्रंची और बहुत खस्ता बना है ये biscuit. और इसको आप लोग दो से तीन चार महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं और ये गुड़ से सभी खा सकते हैं, जो शुगर वाले लोग भी खा सकते हैं। तो देखिए, सारा biscuit हमने फ्राई कर लिया है और एक कटोरी गेहूं के आटे से हमने इतनी सारे biscuit बना के तैयार कर लिया है। तो इस तरह से आप लोग भी अपने घर में ये biscuit बना के खाइए और अपने बच्चों, बड़े बुजुर्ग सबको बना के खिलाइए, सभी को बहुत पसंद आएगा ये biscuit. और है भी बिल्कुल आसान, घर की चीज़ों से बना है बिल्कुल।
इसका आवाज़ हमने स्किप कर दिया है, नहीं तो हम तो देखिए हम तोड़ के दिखाते हैं, बहुत खस्ता बना है और बहुत क्रंची है ये। तो इस तरह से आप लोग भी अपने घर में ये रेसिपी ज़रूर बनाएगा और हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आप लोग को कैसी लगी। और ये खाली गेहूँ के आटे से बना है तो कितना सस्ता और कितना अच्छा बिस्किट है। तो इस तरह से आप लोग इसको बच्चों को भी दे सकते हैं बना के, किसी को नुकसान नहीं होगा। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद।